हेलो फ्रेंड्स, मैं रजकांति स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पर। तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही नेट और कपड़े से बहुत ही खूबसूरत सूट डिज़ाइन बताने वाली हूँ। तो देखिए उसके लिए हमने नेट फैब्रिक है जो डेढ़ मीटर लिया हुआ है और लाइनिंग के कपड़े है जो दो मीटर। तो देखिए यहाँ पर हम लाइनिंग वाले कपड़े को फोर फोल्ड में कर लेंगे और फ्रेंड्स इसका लंबाई रखेंगे इकतालीस इंच। तो देखिए इसका शोल्डर रखेंगे सात इंच, क्योंकि ये बोट नेक पर बना रहे हैं और ये स्लीवलेस कुर्ती बना रहे हैं, इसलिए इसमें क्योंकि हम बाजू इसमें अटैच नहीं करेंगे इसलिए हम इसका बोट नेक रखेंगे सात इंच, शोल्डर रखेंगे सात इंच और आर्म होल रखेंगे छः इंच, क्योंकि चौंतीस इंच इसका चेस्ट है। तो देखिए इसका चौथा भाग हम साढ़े आठ इंच पर मार्क करेंगे और फ्रेंड्स यहाँ पर डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमेशा मैं एक्स्ट्रा दो इंच से कम नहीं रखती हूँ, क्योंकि दो इंच अच्छे होते हैं, कम या ज़्यादा करने के लिए दो इंच एक्स्ट्रा रखें या डेढ़ इंच भी आप रख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर हिप की लंबाई रखेंगे चौदह इंच और इसका वेस्ट है तीस इंच। तो देखिए चौथा भाग हम साढ़े सात इंच पर मार्क करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हिप का लंबाई हमने चौदह इंच रखे रखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर हम ग्यारह इंच ही लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम तीन इंच पर हम यहाँ पर डोरी अटैच करेंगे। ये जो सूट के डिज़ाइन है बहुत ही खूबसूरत बनने वाला है फ्रेंड्स। आप इस वीडियो को पूरा पूरा वॉच कीजिएगा तभी आप लोग के समझ में आएगा। तो देखिए इस तरीके को आपको यहाँ पर चौदह इंच है तो यहाँ पर हम तीन इंच नहीं लेंगे, यहाँ पर हम डोरी अटैच करेंगे तो ग्यारह इंच हम हिप साइज के लेंगे। और हिप का चौड़ाई है तो देखिए फ्रेंड्स हिप का चौड़ाई है चौंतीस इंच, तो चौथा भाग हम साढ़े आठ इंच पर मार्क करेंगे। और तो देखिए दामन की चौड़ाई है चालीस इंच, तो चौथा भाग हमने दस इंच रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर दो इंच हम अंदर की तरफ से मोड़ लेंगे। और जो भी एक्स्ट्रा कपड़े हैं फ्रेंड्स उसे हम कटिंग कर लेंगे बाद में, लेकिन अभी एक्स्ट्रा हमने दो इंच रखा हुआ है। सिलाई के बाद हम थोड़ा बहुत कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने पूरे लाइन ड्रॉ कर लिया हुआ है, जो भी एक्स्ट्रा कपड़े हैं उसे हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए आर्म होल की जो गोलाई है फ्रेंड्स यहाँ पर हमने एक इंच पर रखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर हमने जो भी एक्स्ट्रा कपड़े हैं उसे हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इसका नेक विड्थ रखेंगे हम साढ़े तीन इंच, यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे।
और यहाँ पर हम आर्म होल की तरफ से हाफ इंच डाउन करेंगे क्योंकि ये बोट नेक पर डिजाइन है। तो चलिए इसे डाउन कर लिया। इसे हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट एक के तरह हम नेट फैब्रिक पर कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने लाइन ड्रॉ कर लिया था क्योंकि क्लिप जो है हम भूल गए थे। तो देखिए इसका नेक विड्थ साढ़े तीन इंच रखेंगे और एक लंबाई हम तीन इंच पर मार्क करेंगे। इस तरीके का हमको गोलाई दे देना है एक इंच पर। और देखिए एक लंबाई हम साढ़े पाँच इंच पर रखेंगे और हार्ट शेप में इसे लाइन ड्रॉ कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कपड़े से चार इंच एक्स्ट्रा नेट फैब्रिक है क्योंकि यहाँ पर पूरा फिटिंग मार्क होने के बाद आपको यहाँ पर तीन इंच आएंगे, इसलिए हमने तीन इंच दिखाया हुआ है यहाँ पर। लेकिन एक्स्ट्रा कपड़े है चार इंच, लेकिन फिटिंग होंगे उस समय तीन इंच ही एक्स्ट्रा रखना है। ये अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, आप चार इंच भी रख सकते हो। तो देखिए यहाँ पर जो लाइन ड्रॉ किया हुआ है उसे हम एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस इसी कपड़े से हम गले को भी बना लेंगे क्योंकि जो नेट फैब्रिक हमने डेढ़ इंच रखा हुआ है और लाइनिंग वाले कपड़े इसीलिए हमने दो मीटर लिया हुआ है ताकि पूरे गले हम स्लीवलेस उरेबी पट्टी कटिंग कर सके, इसलिए हमने दो मीटर लिया हुआ है लाइनिंग लाइनिंग का कपड़ा। तो चलिए बैक पार्ट को भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो इसका भी नेक विड्थ साढ़े तीन इंच ही रखना है और गले का लंबाई रखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर हम साढ़े सात इंच। तो देखिए यहाँ पर हम गोलाई में मार्क कर लेंगे क्योंकि हम गोल गले पर ही इस गले को बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके के दोनों पार्ट को एक साथ ही कटिंग कर लेना है। नेट फैब्रिक और लाइनिंग वाले कपड़े को दोनों पार्ट को एक साथ ही कटिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम गले के नाप करके एक एक सवा सवा इंच के हम गले के कपड़े भी कटिंग कर लिया हुआ है। तो आपको इस कपड़े को रख लेना है, उसके अकॉर्डिंग आपको कपड़े को कटिंग कर लेना है। देखिए इस तरीके को आपको कपड़े, आप इसे बुकरम से भी बना सकते हो, लेकिन आपके पास बुकरम नहीं है तो आप कपड़े से भी गले को बना सकते हो। तो देखिए इस तरीके का हमने सवा सवा इंच के कपड़े को कटिंग किया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम उसी कपड़े को रख लेंगे और पिनअप कर लेंगे और इस पर पूरे में सिलाई अटैच कर देंगे। तो देखिए हम फाइनली हमने सिलाई अटैच कर दिया हुआ है। इस पर हम छोटे छोटे कट्स लगाएंगे ताकि जो गले हैं अच्छे से बैठ जाए। तो देखिए इस तरीके का, तो इस पर भी सिलाई अटैच कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने सिलाई अटैच कर दिया हुआ है। इसे अंदर की तरफ से भी हम सिलाई अटैच कर दिया हुआ है ताकि नहीं आप चाहते हो तो इस पर तुरपाई भी कर सकते हो। तो देखिए वैसे ही दूसरा कपड़े को भी गले पर रख लेना है और सिलाई अटैच कर देना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस गले को भी हमने रेडी कर लिया हुआ है। तो देखिए जिस तरीके को हमने कटिंग किया हुआ उसके अकॉर्डिंग ही आपको कपड़े को रख लेना है। नेट फैब्रिक और लाइनिंग वाले कपड़े पर रख करके सिलाई अटैच करेंगे। तो देखिए इस पर भी हम पिनअप कर लेंगे पहले, फिर उसके बाद हम सिलाई अटैच करेंगे ताकि जो कपड़ा है इधर उधर नहीं खिसके, आपको बिल्कुल बीचों बीच आपको ये डिजाइन का मार्क होना चाहिए। तो चलिए इस पर भी हम सिलाई अटैच कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए हमने पूरे में सिलाई अटैच कर दिया और पूरे नेट और कपड़े को पूरे में ज्वाइंट कर लिया है ताकि जो कपड़ा और नेट इधर उधर खिसक ना पाए, इसलिए हमने पूरे में सिलाई अटैच कर दिया है। और नीचे के पट्टी के भी अंदर की तरफ से वन फोल्ड करके हमने सिलाई अटैच कर दिया हुआ है। वैसे ही चलिए हम बैक पार्ट को भी रेडी करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए हमने फाइनली बैक पार्ट को भी गले को रेडी कर लिया हुआ है। तो देखिए हमने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है। तो चलिए शोल्डर को ज्वाइंट करते हैं। ये सूट का डिजाइन बहुत ही खूबसूरत फ्रेंड्स पहनने पर लगते हैं। आप लोग एक बार बना करके देखिएगा ये कैसा लग रहा है पहनने के बाद। तो देखिए यहाँ पर हमने शोल्डर को ज्वाइंट कर लिया हुआ है और यहाँ पर हमने उरेबी पट्टी को कटिंग किया हुआ है और दूसरे साइड भी ऐसे ही उरेबी पट्टी दोनों पार्ट के लिए हमने उरेबी पट्टी को कटिंग किया हुआ है। इस तरीके को आपको सिलाई अटैच कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सिलाई अटैच कर दिया हुआ है दोनों तरफ और इस पर भी छोटे छोटे कट्स लगा देंगे ताकि आपका जो पट्टी है बहुत ही अच्छे से निकले और गोलाई में, इसलिए इसमें गोलाई में अच्छे से निकलते हैं, इसलिए छोटे छोटे कट्स लगाना पड़ता है फ्रेंड्स। तो इसे देखिए वन फोल्ड करके अंदर की तरफ से सिलाई अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरीके को आपको अंदर की तरफ से मोड़ लेना है और ऊपर अंदर की तरफ से सिलाई अटैच कर देना है। तो देखिए हमने दोनों तरफ से सिलाई अटैच कर दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर बीचों बीच एक मार्क लगा लेंगे और यहाँ पर हम फिटिंग मार्क देंगे। तो देखिए यहाँ पर चेस्ट है चौंतीस इंच, तो चौथा भाग हम साढ़े आठ इंच पर मार्क करेंगे और वेस्ट है तीस इंच, तो चौथा भाग हम साढ़े सात इंच पर मार्क करेंगे और हिप, हिप साइज है चौंतीस इंच, तो चौथा भाग हम साढ़े आठ इंच पर मार्क करेंगे। ये अपने नाप, नाप के अकॉर्डिंग ही लीजिएगा, जितना आपका नाप है उसके अकॉर्डिंग मार्क कीजिएगा। तो उसके अकॉर्डिंग हमने मार्क कर लिया हुआ है। वैसे ही दूसरा साइड भी चेस्ट है चौंतीस इंच, तो चौथा भाग साढ़े आठ इंच पर मार्क कर लेना है। वेस्ट है तीस इंच, तो साढ़े सात इंच पर और हिप साइज है साढ़े आठ इंच, तो यहाँ पर भी चौंतीस इंच, तो साढ़े आठ इंच पर मार्क कर लेना है। तो देखिए इसके अकॉर्डिंग आपको मार्क कर लेना है फ्रेंड्स। आप इस तरीके का फिटिंग मार्क दोगे तो बहुत ही अच्छे से आते हैं। मैं तो हमेशा बीच में ही मार्क कर लूँ, उसके अकॉर्डिंग हमने मार्क कर लिया हुआ है, क्योंकि इसमें हम लूजिंग भी ऐड किया हुआ इसलिए।
तो देखिए इसका अकॉर्डिंग आपको सिलाई अटैच कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सिलाई अटैच कर लिया हुआ है। तो आप लोग देख लीजिए कितना अच्छे से इसका फिटिंग मार्क आए हैं गोलाई में। ये जो सूट है पहनने पर बहुत ही खूबसूरत लगेंगे फ्रेंड्स। आप इसके अकॉर्डिंग सिलाई और कटिंग एंड स्टिचिंग करेंगे तो तो देखिए इस तरीके का मैंने सिलाई अटैच कर दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर हमने दामन है, इसे भी वन फोल्ड करके सिलाई अटैच करेंगे। तो देखिए बार बार यहाँ पर खिसक रहे थे फ्रेंड्स। तो आप लोग अच्छे से देखिएगा, इस तरीके का आपको मोड़ लेना है फोर फोल्ड में और यहाँ पर पिनअप लगा लीजिएगा ताकि आपका कम या ज़्यादा इधर उधर नहीं होंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सिलाई अटैच कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने पूरे में सिलाई अटैच कर लिया हुआ है। तो देखिए इस तरीके का आपका फिटिंग मार्क आएँगे। ये पहनने पर बहुत ही खूबसूरत फ्रेंड ये सूट लग रहे हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने पट्टी तैयार किया हुआ है वन फोल्ड करके और दो सिलाई हमने इस पर अटैच किया हुआ पट्टी पर। तो देखिए यहाँ पर पट्टी ज्वाइंट करने के लिए यहाँ पर हम एक एक इंच पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे, तीन लाइन ड्रॉ करेंगे फ्रेंड्स। उसके अकॉर्डिंग दूसरा साइड भी ऐसे ही आपको मार्क कर लेना है, तीन तीन लाइन ड्रॉ कर लेना है एक एक इंच पर। वैसे ही दूसरा साइड भी हम चलिए एक एक इंच पर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए हमने दोनों तरफ से लाइन ड्रॉ कर लिया, इस पट्टी को हम कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम डेढ़ डेढ़ इंच पे इस पट्टी को कटिंग करेंगे। तो देखिए पूरे पट्टी को हमने कटिंग कर लिया हुआ है। तो देखिए हमने पट्टी को कटिंग कर लिया, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको ज्वाइंट कर लेना है। तो देखिए इस तरीके को आपको इस पट्टी को ज्वाइंट करना है फ्रेंड्स दोनों तरफ से। तो देखिए हमने पट्टी को ज्वाइंट कर लिया हुआ इस तरीके से और इसमें हम डोरी अटैच करेंगे। तो चलिए इसमें हम डोरी को अटैच करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने पिन ले लेंगे, उसके अकॉर्डिंग ही डोरी को अटैच करेंगे। इस तरीके को आपको अटैच करना है। तो देखिए इस तरीके का वैसे ही दूसरा डोरी को भी पिन में कर लेना और इसको भी अटैच करना है।
तो देखिए इस तरीके का आपको डोरी अटैच होंगे और यहाँ पर हम लटकन अटैच करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लटकन अटैच कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके का हमने इस इस साइड भी हम डोरी को अटैच कर लिया हुआ है और यहाँ पर तीन तीन लटकन लगाया हुआ है। ऐसे ही दूसरा साइड भी हम तीन तीन लटकन लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली मेरा सूट बन के रेडी हो चुका है। तो आप लोग बताइएगा ये सूट कैसा लग रहा है देखने में, बहुत ही पहनने पर फ्रेंड्स खूबसूरत लग रहा था। देखिए इस तरीके का ये बन के रेडी हुआ है। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा ये सूट का डिज़ाइन कैसा लगा। यदि वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। मिलते हैं ऐसे अगले वीडियो के साथ। Bye bye.